नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Study4win में। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो कि आपके चाइल्ड Psychology या चाइल्ड डेवलपमेंट और पेडागॉजी से रिलेटेड होंगे। ये 250 प्रश्नों की आपकी सीरीज़ है। आज के पार्ट वन में हम यहाँ पर 50 प्रश्नों को डिस्कस करेंगे और 50-50 प्रश्न करके हम इस सीरीज़ को कंप्लीट करेंगे। तो चलिए आज के जो हमारे 50 प्रश्न हैं उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, पियाजे ने बुद्धि को किसके प्रति समायोजन योग्यता के रूप में परिभाषित किया है? तो ये है भौतिक एवं सामाजिक पर्यावरण के प्रति। ठीक है, यानी कि पियाजे ने जो बुद्धि बताई है उन्होंने ये कहा है कि किसके प्रति समायोजित योग्यता होती है, तो भौतिक और सामाजिक पर्यावरण के प्रति बुद्धि की समायोजन योग्यता होती है। किस विद्वान ने नैतिक वृद्धि की अवस्थाओं की अवधारणा प्रस्तुत की है? कोलबर्ग ने। जीन पियाजे के अनुसार कोई बच्चा किस अवस्था में अपने परिवेश की वस्तुओं को पहचानने और उनमें विभेद करने लगता है? तो वो होती है आपकी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। यानी पियाजे ने जो आपकी चार अवस्थाएं दी हैं उसमें से जो आपकी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था है उस अवस्था में जो बच्चा होता है वो अपने आसपास की जो वस्तुएं होती हैं उनको पहचानने लगता है, साथ ही साथ उनमें अंतर करने लगता है। यानी ऐसा नहीं है कि अगर आप उसको एक बॉल दे रहे हैं और आप उसको एक संतरा दे रहे हैं तो वो समझने लगता है कि ये दो भिन्न भिन्न वस्तुएं हैं, एक ही नहीं हैं। भले ही उनका आकार देखने में एक सा है लेकिन ये वस्तुएं जो हैं वो अलग-अलग हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है आपका, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे अपने साथी समूह के सक्रिय सदस्य कब होते हैं? तो किशोरावस्था एक ऐसी अवस्था होती है जिस समय में बच्चे अपने जो समूह होता है, जो अपने संगी साथियों का समूह होता है, जो उनके दोस्तों का, उसके वो सक्रिय सदस्य बन जाते हैं। फ्राइड के अनुसार किसी बच्चे में समाजीकरण की प्रक्रिया हेतु सर्वोत्तम आयु क्या होती है? पाँच वर्ष। फ्राइड के अनुसार किसी बच्चे में समाजीकरण की प्रक्रिया हेतु सर्वोत्तम आयु पाँच वर्ष होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बालकों के नैतिक विकास को समझने के लिए जीन पियाजे ने कौन सी विधि को अपनाया? तो साक्षात्कार विधि को उन्होंने अपनाया। बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, ये किस विद्वान का कथन है? ये आपके कथन से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो ये है जीन पियाजे का। जीन पियाजे ने ये कहा है कि बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह कथन किसका है कि ज्ञानात्मक विकास नकल पर आधारित ना होकर खोज पर आधारित होता है? तो ये भी आपका जीन पियाजे का कथन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसने विकसित किया? जो सामाजिक अधिगम सिद्धांत दिया है वो किसने दिया है? वो आपका बंडूरा ने दिया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वाइगोत्स्की के अनुसार किसी बालक के विकास में सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसका होता है? तो समाज का होता है। कोई भी बालक जो होता है, अगर उसके विकास की बात की जाए तो उसका आसपास का समाज कैसा है, उसके आसपास का परिवेश कैसा है, इस पर उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है।
ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है आपका, सीखने का सिद्धांत किसने दिया? सीखने के सिद्धांत आपके थॉर्नडाइक ने दिए और इसमें आपके नियम दो तरह के उन्होंने नियम दिए हैं, प्रमुख नियम और गौण नियम। और इस पर मैंने पूरा वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपने वो वीडियो ना देखा हो तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल पद्धति के जनक कौन है? किलपैट्रिक। ह्यूरिस्टिक पद्धति के जनक कौन है? आर्मस्ट्रॉन्ग। प्रोजेक्ट पद्धति के जनक जॉन डीवी। अस्थायी दांत कितने होते हैं मानव में? तो वो उनकी संख्या है 20। शिशु के मस्तिष्क का वजन 350 ग्राम। मस्तिष्क का वजन, मनुष्य के मस्तिष्क का वजन 1400 ग्राम। ठीक है, शिशु और मनुष्य में अलग-अलग है, तो आप ये याद रखिएगा कि शिशु का आपका अलग है और मनुष्य का अलग है। जीन पियाजे ने जिनेवा में किसकी स्थापना की? तो लेबोरेटरी स्कूल की स्थापना की और उन्होंने उसमें कई प्रयोग भी किए। जीन पियाजे द्वारा रचित पुस्तक कौन सी है? The language and the thought of the child, और ये उन्होंने 1923 में लिखी थी। जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास को ध्यान में रखते हुए कौन-कौन सी अवस्थाएं बताई हैं? तो इन्होंने ये चार अवस्थाएं बताई हैं। संवेगी आपकी गत्यात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, ठोस या मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, और ये इसकी एजेस हैं। नेक्स्ट है, बच्चों में बौद्धिक विकास की चार विशेषताओं की पहचान बताइए, जो विशिष्ट अवस्थाएं होती हैं वो किसने की? ठीक है, बच्चों में जो बौद्धिक विकास की जो चार अवस्थाएं हैं उनकी पहचान किसने की? वो की पियाजे ने, जीन पियाजे। ठीक, विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किस पर आधारित है? तो ये निरंतरता के सिद्धांत पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में कौन सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है? तो धैर्य और दृढ़ता। यानी प्राथमिक स्तर पर जब शिक्षक होता है, क्योंकि आपको पता है कि जो छोटे बच्चे होते हैं बहुत ही चंचल प्रकृति के होते हैं, तो ऐसे बच्चों को कंट्रोल करना, ऐसे बच्चों को आप कैसे कंट्रोल करोगे, है ना, कैसे आप उनको संभालोगे, कैसे समझाओगे, उन्हें कोई चीज़ सिखाओगे, तो ये सारी चीज़ें क्या गुण होना चाहिए शिक्षक का? तो शिक्षक का गुण होता है धैर्य और दृढ़ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगते हैं? तो वो हुआ है आपका द्रव्यमान, जैसे किसी वस्तु का द्रव्यमान हो गया, उनकी संख्या हो गई, उनका क्षेत्र हो गया, तो इस तरीके की जो चीज़ें होती हैं उसमें जो बालक है उनमें अंतर या उनके तत्वों को समझने लगते हैं कि मतलब किसी वस्तु का द्रव्यमान, वस्तु कितनी भारी है, कितनी हल्की है, या संख्या में कितनी है, दो हैं, चार हैं, दस हैं, इन चीज़ों को, या उनका क्षेत्र कितना है, वो कितनी जगह में फैली हुई है, इन सारी चीज़ों में परिवर्तन को वो समझने लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दूसरे वर्ष के अंत तक जो शिशु होता है उसका शब्द भंडार कितना हो जाता है? सौ शब्द। शर्म और गर्व जैसी भावना का विकास किस अवस्था में होता है? तो ये होता है आपका बाल्यावस्था में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा का संबंध कौन संवेग से है? यानी कौन सा संवेग ऐसा है जिससे जिज्ञासा मूल प्रवृत्ति जिसकी है वो है आश्चर्य। ठीक है, यानी आश्चर्य की मूल प्रवृत्ति क्या है? जिज्ञासा। जब जिज्ञासा मन में उत्पन्न होती है तो आश्चर्य होता है। ठीक है, बाल्यावस्था किस प्रकार की अवस्था है, ये कहाँ तक की अवस्था होती है? तो ये बाल्यावस्था जो आपकी है वो बारह वर्ष तक की अवस्था है। शारीरिक विकास का क्षेत्र है स्नायु मंडल। ठीक है, स्नायु मंडल आपका। वीडियो अगर पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपके लाइक्स हमारे मोटिवेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं और आप जानते हैं कि लाइफ में मोटिवेशन कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसे ही आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियोज़ लाते रहें और आप लोगों के लिए हम ऐसे ही मेहनत करते रहें दिल से, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विवेचना रहित विचार की अवस्था मानी गई है, तो विवेचना रहित विचार जो है आपका चार से सात वर्ष तक होता है। प्राय बालक चलना किस वर्ष में सीख लेता है? लगभग डेढ़ वर्ष की आयु में बालक चलना सीख लेता है। शैक्षिक दृष्टि से बाल विकास की अवस्थाएं, तो शैक्षिक दृष्टि से अगर देखा जाए तो बाल विकास की किशोरावस्था, बाल्यावस्था, शैशवावस्था, ये बाल विकास की अवस्थाएं हैं। मैंने आपको विकास जब पढ़ाया था और विकास की अवस्थाओं के बारे में बताया था तो मैंने आपको ये बताया था कि आप अगर बाल विकास की बात की जाए तो तीन अवस्थाएं हैं, जबकि मनुष्य के विकास की चार अवस्थाएं, क्योंकि इसमें प्रौढ़ावस्था या कहीं कहीं वृद्धावस्था को भी शामिल कर लिया जाता है, लेकिन जब बाल विकास की बात आती है तो सिर्फ और सिर्फ तीन अवस्थाएं ही होती हैं। ठीक है, फिर है आपका अगला क्वेश्चन, बालक में सर्वप्रथम भय, क्रोध, प्रेम के संवेग विकसित होते हैं, ये कथन किसका है? तो ये कथन है वॉटसन का। प्रथम बल निर्देशन केंद्र किसके द्वारा खोला गया? तो ये विलियम हिली के द्वारा खोला गया। किसकी क्रियाशीलता का संबंध मनुष्य की पाचन क्रिया से भी होता है? तो वो है अभिवृक्क ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन, वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, ये किसने कहा है? ये कहा है रॉस ने। बुद्धि परीक्षण निर्माण के जन्मदाता अल्फ्रेड बिने, यानी बुद्धि परीक्षण जो आपका होता है वो किसने बनाया सबसे पहले, उसके जन्मदाता है अल्फ्रेड बिने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिजेस के अनुसार उत्तेजना भाग है तो संवेगात्मक विकास का, यानी जब किसी बालक में संवेगात्मक विकास होता है, संवेगों में उसके प्रौढ़ता आती है या मैच्योरिटी आती है, जब वो इमोशनली मैच्योर होता है तो उसमें उत्तेजना उत्पन्न होती है। तो ब्रिजेस के अनुसार ये है कि जो उत्तेजना है वो संवेगात्मक विकास का ही एक भाग है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, तर्क, जिज्ञासा, निरीक्षण शक्ति का विकास होता है कितनी आयु पर? तो 11 वर्ष की आयु पर। निम्न में कौन सा वंशानुक्रम का नियम नहीं है? तो अभिप्रेरणा जो है वो वंशानुक्रम पर निर्भर नहीं करता। कि अभी भी देखिए मैंने मोटिवेशन की बात की कि मोटिवेशन लाइफ में कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो मोटिवेशन जो होता है उससे वंशानुक्रम का, हेरिडिटी का दूर दूर तक कोई भी संबंध नहीं होता है। वो आपके वातावरण को थोड़ा बहुत प्रभावित कर सकता है, आपके जीवन को प्रभावित करता है, आपके विभिन्न कार्यों को प्रभावित करता है, कार्य करने की गति और क्षमता को प्रभावित करता है, लेकिन उसका वातावरण से कोई संबंध थोड़ा, वंशानुक्रम से, सॉरी, वंशानुक्रम से कोई संबंध नहीं हो सकता। ठीक है, वंशानुक्रम से मोटिवेशन का कोई संबंध नहीं है। बाकी वातावरण आपका हुआ, आपकी चीज़ें हुई, आपका जीवन हुआ, आपका कार्य हुआ, कार्य करने की गति, क्षमता, सोचने समझने की क्षमता, किसी निर्णय लेने की क्षमता, इन सबको अभिप्रेरणा जो है वो प्रभावित करती है, लेकिन वंशानुक्रम से इसका कोई संबंध नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका क्वेश्चन नंबर 41, एक कारक सिद्धांत को और किस नाम से जाना जाता है? तो एक कारक सिद्धांत को राजकीय सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। ये क्वेश्चन अच्छा है, इसको जरूर याद कर लीजिए। बुद्धि का सबसे पुराना सिद्धांत कौन सा है? तो एक कारक सिद्धांत बुद्धि का सबसे पुराना सिद्धांत है। बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत किसने दिया? स्पीयरमैन ने। ठीक है, उसके बाद है स्पीयरमैन कहाँ के निवासी थे? तो स्पीयरमैन आपके फ्रांस के निवासी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पीयरमैन ने किस विषय के प्रोफेसर? तो स्पीयरमैन जो थे आपके वो सांख्यिकी विषय के प्रोफेसर थे और बाद में वो मनोविज्ञान के प्रोफेसर बने। स्पीयरमैन ने बुद्धि का संबंध किससे बताया है? तो बुद्धि का संबंध स्पीयरमैन ने चिंतन से बताया है कि बुद्धि चिंतन से रिलेटेड होती है। बालकों के भाषाई विकास का क्रम क्या है? तो बालकों के अगर भाषाई विकास की बात की जाए तो उसमें सबसे पहले है रोना या रुदन, फिर बबलाना और फिर उसके बाद हाव भाव। बालक किस उम्र में वाक्यों को अपनी बात में कह पाता है? तो पाँच वर्ष की उम्र में, यानी जब बालक पाँच वर्ष का हो जाता है तब वो अपनी बातों को वाक्यों में कह पाता है। उससे जब पहले होता है, बालक छोटा होता है, तो उस स्थिति में बालक क्या अपने पूरा वाक्य नहीं बोल पाता है, पूरी बात नहीं कह पाता है, टूटे टूटे शब्दों में, टूटे टूटे वाक्यों में वो बात करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बालक सबसे पहले क्या बोलता है? तो बालक सबसे पहले कोई भी व्यंजन शब्द बोलता है। कभी भी बालक सबसे पहले स्वर नहीं बोलता है, व्यंजन बोलता है और अक्सर वो माँ शब्द बोलता है। कहीं-कहीं देखा गया है कि बा शब्द भी बोलता है, लेकिन वैसे वो सबसे पहले माँ ही बोलता है। ठीक है, और आज की सीरीज का आपका लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50, बालक सबसे पहले किसकी भाषा को पहचानता है? तो वो सबसे पहले अपनी माँ की भाषा को पहचानता है और इसी को मातृभाषा कहते हैं। यानी एक तो इसमें दोनों ही चीज़ें आ जाती हैं, एक तो उसकी जन्म देने वाली माँ वो उससे सबसे ज़्यादा वो कनेक्ट रहता है। तो एक तो वैसे भी वो इमोशनली भी उससे टच्ड रहता है, तो उससे क्या है कि वो उसकी बात को भी समझता है, उसकी बोली को भी समझता है। और अगर मातृभाषा की बात आ रही है तो आपके आसपास की जो आपकी मातृभाषा होती है, हिंदी हो, इंग्लिश हो, संस्कृत हो, तमिल हो, उर्दू हो, मराठी हो, कोई भी भाषा हो, आपकी जो मदर टंग होती है उस भाषा को भी वो सबसे पहले पहचानता है, क्योंकि वही वो सुनता है और वही वो बोलता है, इसीलिए उसी को वो समझता है। इसलिए मातृभाषा को वो सबसे पहले पहचानता है। और वैसे अगर किसी इंसान की बात की जाए तो वो सबसे पहले अपनी माँ की बात को समझता है। तो फ्रेंड्स, ये आज की सीरीज़ के आपके 50 Questions थे। आगे हम इस सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे और ये 250 प्रश्नों की जो आपकी सीरीज़ है इसको हम कंप्लीट करेंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर हमें ज़रूर सुझाव दें। और अगर आप चाहते हैं कि इसी स्पेशल टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो वो भी आप हमें बता सकते हैं। आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे भी किसी भी सोशल साइट पे, TWITTER पे, Facebook पे या फिर इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलती हूँ अगले वीडियो में अपने एक और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।